फाइनली जो है एक और नई लोन एप्लीकेशन आ चुकी है। हालांकि ये पुरानी एप्लीकेशन ही है लेकिन अपग्रेड हो चुकी है, मतलब कि पुरानी एप्लीकेशन थी पहले जो इसकी, उसका नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा फिलहाल, लेकिन सेम ही अमाउंट है, सेम ही इंटरफेस है, थोड़ा कलर वर्क चेंज है और एप्लीकेशन भी थोड़ी सी चेंज हो चुकी है। अब देखिए यहाँ पे लोन अमाउंट मिलेगा आपको तीन हज़ार रुपये का, सात दिन का टर्न ओवर है। रिसीव होंगे आपके बैंक खाते में सत्रह सौ सत्तर रुपये, सर्विस फीस लगेगा आपका बारह सौ रुपये, रेट ऑफ इंटरेस्ट तीस रुपये और टर्न ओवर सात दिन का। अभी एप्लीकेशन अंडर रिव्यू है तो मतलब ये अप्रूव नहीं है। आइए मैं आपको अपना दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पे लॉगिन तो किया है और एप्लीकेशन का ए पी के फाइल भी आप लोगों को R S R A P के बूट पे मिल जाएगा। एप्लीकेशन का नाम है ब्रिगेड लोन, ठीक है। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। कुछ ऐसा इंटरफेस है। देखिए यहाँ पे मैक्सिमम लोन अमाउंट आ रहा है ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये का। क्या लगता है कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये का लोन मिलेगा? नहीं, यहाँ पर अभी दिखा रहा है। जब यहाँ पे प्रोफाइल अब अपनी कंप्लीट कर दोगे ना, सक्सेसफुली डन कर दोगे, तो भाई यहाँ पे अमाउंट हो जाएगा तीन हज़ार रुपये का। अप्लाई now पे हम क्लिक करते हैं। देन यहाँ पे देना है मुझे अपनी बेसिक सी डिटेल, जैसे कि एजुकेशन, उसके बाद मैरिज स्टेटस, मैरिड हो या अनमेरिड हो, उसके हिसाब से आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है, चिल्ड्रन, और इसके बाद यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर। मैं फटाफट फिल कर देता हूँ सारी डिटेल यहाँ पर आप लोगों के सामने, ठीक है। आगे देखते हैं कि आगे का क्या प्रोसेस आने वाला है। हालांकि मैं अप्लाई कर रहा हूँ, यहाँ पे फिर इस थोड़ा सा स्टॉप कर देना होगा। एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स मतलब कि वर्क डिटेल्स, उसके बाद मंथली सैलरी कंटिन्यू कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे कोई ओवरड्यू है? No. Maximum overdue date no loan, okay. Maximum loan कितना चल रहा है आपका, तो मैं कर देता हूँ बारह हज़ार रुपये और list of month six month, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे देना है मुझे फेस वेरिफिकेशन, तो मैं एक बार फेस का वेरिफिकेशन जो है वो कंप्लीट कर लेता हूँ गाइस। ओके, सो मेरा यहाँ पे सक्सेसफुली जो है फेस का वेरिफिकेशन वो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब बारी आ जाती है भाई हमारे डॉक्यूमेंट की, मतलब कि मुझे यहाँ पे aadhaar card, pan card upload करना होगा। देन ये भी चीज़ें जो है मैं कंप्लीट कर लेता हूँ, फिर आगे का देखते हैं क्या प्रोसेस आने वाला है। ओके, सो ऑलमोस्ट मैंने यहाँ पे सब कुछ डन कर दिया है। हालांकि मैंने pan card भी अपलोड कर दिया है यहाँ पर अपना। सो इनवैलिड आ रहा है पैन नंबर, तो मुझे दोबारा कुछ अलग अपलोड करना पड़ेगा। बाय द वे देखते हैं क्या करना है, क्योंकि अभी आगे का प्रोसेस तो मैं कर नहीं पाऊँगा। थोड़ी देर के बाद मैं दोबारा से प्रोसेस कंप्लीट करूंगा, लेकिन आप लोग अप्लाई कर लीजिएगा एप्लीकेशन का। ए पी के फाइल आप लोगों को आर एस आर ए पी के बूट पे मिलने वाला है। मैं इसे कैंसिलेट कर रहा हूँ क्योंकि ये पहले से जो है प्रोसीड है, तो कोई बात नहीं, हम थोड़ा सा वेट करेंगे और उसके बाद दोबारा से अप्लाई करेंगे। बाय द वे आप लोग जल्दी से ज़रूर अप्लाई कर लीजिएगा।